Well, same sex marriage तो लीगलाइज नहीं हुई हमारे देश में, अभी सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था, बट एक और हिस्टोरिक, एक और ऐतिहासिक जो यहाँ पर एक मुद्दा आया है और बहुत ज़्यादा सुर्खियों में है, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि transgenders को क्या अब Indian Army में हम रिक्रूट करना शुरू कर देंगे। ये है आज का टॉपिक, आपके इंटरव्यू पर्सपेक्टिव के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। साथ ही साथ हम ये भी समझेंगे कि कौन-कौन सी वो कंट्रीज़ हैं जहां पर ऑलरेडी transgenders जो हैं वो उनकी military में, आर्मीज़ में काम करते हैं और हमारी सोसाइटी इस चीज़ को एक्सेप्ट करेगी या नहीं करेगी। जाते जाते आप सभी के लिए एक सवाल भी मैं पूछूंगी जिसका जवाब आपको मुझे कमेंट सेक्शन में देना है। शुरू करते हैं बिना किसी देरी के, हर एक डिटेल इस न्यूज़ की हम समझने वाले हैं। मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ Adda247 Regulatory Bodies पर। मेरा नाम पिंकी है। शुरू करते हैं। So this is a historic thing जो यहाँ पर अभी आ, आई है, दो दिन से बहुत ज़्यादा ये न्यूज़ में है, आप यहाँ पर देख भी सकते हैं। अलग अलग न्यूज़पेपर्स ने, चाहे वो मिंट हो, अलग अलग न्यूज़पेपर्स ने जो है इसको कवर किया है। और यही क्वेश्चन अभी उठ रहा है कि क्या इंडिया जो है उन 19 देशों में से एक देश अब बन जाएगा जो ट्रांस transgenders को अपनी military में जो है भर्ती उन्होंने किया है, तो क्या इंडिया भी इस लीग में शामिल हो जाएगा? तो इसका मतलब 19 ऐसे देश हैं हमारे पूरी दुनिया में जिन्होंने transgenders को अपनी military में भर्ती किया हुआ है और वो काम कर रहे हैं। इसमें बहुत बड़े बड़े देश शामिल हैं, जैसे यूके हो गया, यूएस हो गया, इसराइल, इनफैक्ट इसराइल और हमस का जो वॉर है अभी चल रहा है तो इसराइल इस वजह से भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है। और नीदरलैंड्स आप सभी ने सुना होगा, नीदरलैंड्स 1974 में सबसे पहला वो देश बना था जिसने ये कदम उठाया था और उसके बाद बहुत सारी कंट्री ने नीदरलैंड को फॉलो किया था। सबसे पहला तो क्वेश्चन आप सभी से यही है, मुझे ये बता दीजिए नीदरलैंड कौन से कॉन्टिनेंट में पड़ता है और उसकी कैपिटल क्या है। कॉन्टिनेंट और कैपिटल का नाम आपको मुझे बताना है कॉमेंट सेक्शन में। अब शुरू करते हैं इंडिया का। अभी इस टाइम पर अगर मैं इंडिया की बात करूं तो इंडिया का क्या स्टेटस है एज ऑफ now. हम जो है अपने आर्म आर्मीज में, अपने आर्म्ड फोर्सेस में transgenders को नहीं परमिट करते हैं, ये अभी का स्टेटस है। हाउएवर जब से वुमेन की भर्ती या फिर वुमेन को परमिट किया गया है, आप सभी देख सकते हैं military में जब से वुमेन को परमिट करना शुरू हुआ है तब से हमारी जो फोर्सेज है, तीनों ही ब्रांचेस जो हैं वो सोच रही हैं, इस चीज़ पर सोच विचार चल रहा है कि क्या अब हम transgenders को भी परमिट करना शुरू कर दें। ठीक है, इससे पहले भी मैं आपको बता दूं 2017 में एक ऐसा केस हुआ था जहां पर साबी गिरी, एक यहां पर इंडियन नेवी के एक मेंबर थे, ठीक है, साबी गिरी, जिनका पहले नाम मनीष कुमार था, वो लीव पर थे और वो लीव पर जाने के बाद उन्होंने अपना जो आप यहाँ पर बोल सकते हो सेक्स रीअसाइनमेंट या फिर उन्होंने अपनी सर्जरी जो है वो करवाई थी, जिससे उन्होंने अपना सेक्स चेंज कर लिया था। उसके बाद जब वो वापस आए अपनी छुट्टी से तो उनको जो है यहाँ पर डिस्चार्ज कर दिया गया। बेसिकली आप बोल सकते हो कि उनको जो है बोला गया कि अब आप यहाँ पर, अब आप नेवी में काम नहीं कर सकते हो। फिर वो गए हाई कोर्ट के पास, उन्होंने ये जो पूरा केस है वो हाई कोर्ट में दर्ज किया और इस तरीके से जो है अपनी जॉब वापस पाई। तो वो पूरी भी एक कहानी थी। तो ऐसा नहीं है कि ये सारी चीज़ें और ये सारी बातें पहली बार उठी हैं, काफ़ी सालों से ये ऑलरेडी चीज़ें जो हैं चल रही हैं, ठीक है। अभी इन पर एक स्टेप डेफिनेटली हम आगे लेने का सोच रहे हैं। जैसे 2020 में भी, 2017 की हमने एक कहानी सुनी, उसके बाद 2020 में भी आप यहाँ पर देख सकते हो बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस या फिर सीआरपीएफ हो गया या फिर आपका सशस्त्र सीमा बल हो गया, उन्होंने भी यूनियन गवर्नमेंट को, हमारी जो केंद्र सरकार है, उनको यही कहा था कि वो जो है ट्रांसजेंडर को यहाँ पर रिक्रूट करना चाहते हैं to the officer cadre post of assistant commandant. तो I am sure इसकी पोस्ट जो है आपको पता होगी। तो उन्होंने भी जो है अपनी ये इच्छा जाहिर की थी। वैसे अगर हम स्टेट्स का, राज्यों का जो है स्टेटस अभी जानना चाहें तो तमिलनाडु आप यहाँ पर देख सकते हैं अपॉइंटेड, तमिलनाडु ने अपॉइंट किया था इंडिया का पहला ट्रांसजेंडर पुलिस ऑफिसर 2015 में ही। वाइल छत्तीसगढ़ एक ऐसा स्टेट जिसको हम पिछड़ा हुआ समझते हैं, हाँ छत्तीसगढ़ को बहुत सारे लोग नक्सलियों की वजह से जानते हैं, बट छत्तीसगढ़ भी एक ऐसा स्टेट है was the first to actively recruit, जिसने काफ़ी ज़्यादा जो है मेंबर्स ट्रांसजेंडर कम्युनिटी से अपनी पुलिस फोर्स में रिक्रूट करे हैं। मुझे लगता है कि डेफिनेटली यहाँ पर हम आर्मी का एक मुद्दा उठा रहे हैं, बट ट्रांसजेंडर एक हमारा सोशल मुद्दा है जिनको एम्प्लॉयमेंट देने का ये एक बड़ा मुद्दा भी यहाँ से उठ सकता है। और कई अलग अलग स्टेट्स ने इससे पहले भी अलग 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 पोस्ट देकर, अलग अलग जॉब्स देकर, अलग अलग एरियाज में उनको रिक्रूट करके ये प्रूव किया है कि वो लोग इस चीज़ को समझते हैं, इस सोशल मुद्दों को समझते हैं और उनको एम्प्लॉयमेंट और एक इक्वल अपॉर्चुनिटी देना चाहते हैं। आगे बढ़ते हैं, अब पूरी दुनिया की बात जान लेते हैं कहाँ कहाँ पर क्या क्या स्टेटस है। मैंने आपको सबसे पहले बताया था 1974 में नीदरलैंड्स वो पहला देश बना था जिसने transgenders को यहाँ पर इस तरीके का मौका दिया था, ठीक है, यहाँ पर जो है ताकि वो आर्म्ड फोर्सेस में सर्व कर सके, ये मौका दिया था। उसके बाद अलग अलग देशों ने जैसे स्वीडन, डेनमार्क और नॉर्वे ने 1976, 70 और 79 में ये मौका दिया। ये वही कंट्रीज है, अगर जब आप रिपोर्ट्स एंड इंडाइसेस पढ़ते हो, मैं आपको दिखाना चाहती हूँ, जब आप अक्सर रिपोर्ट्स एंड इंडाइसेस पढ़ते हो, ये वही कंट्रीज हैं जो बहुत सारी रैंकिंग्स में टॉप करती हैं। नॉर्डिक, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज, अलग अलग नामों से हम इनको जानते हैं। यहाँ पर यूरोप के ऊपर वाले हिस्से में, अगर ये यूरोप है जहाँ पर जर्मनी वगैरह पड़ता है, इसके ऊपर वाले हिस्से में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ये नॉर्डिक कंट्रीज पड़ती हैं जो बहुत सारे रिपोर्ट्स एंड इंडाइसेस में भी टॉप करती हैं, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप इसको याद रख सकते हैं। अगेन इन्होंने भी ट्रांसजेंडर को एक अपने आर्म्ड फोर्सेज में रिक्रूट करने का जो एक प्रावधान है वो बहुत सालों पहले ही शुरू कर दिया था।
अब यूएस को हम कैसे भूल सकते हैं? हमने सारे यूरोप की बहुत सारे कंट्रीज़ की बात करी, इंडिया में क्या स्टेटस है वो बात करी। यूएस तो आप सभी को पता है एक सुपर पावर है, वर्ल्ड पावर है, तो यूएस में क्या स्टेटस है वो भी जानना ज़रूरी है। यूएस ने जो है अपने कुछ लॉ, अपने कुछ कानून जो है वो रिपील किए थे 2011 में और अलाउ किया था transgenders को कि वो उनके आर्म्ड फोर्सेस में सर्व कर सकते हैं। फिर आए डोनाल्ड ट्रंप, ठीक है, उन्होंने इस कानून को हटा दिया और जो है बहुत सारे लोगों को निकाल भी दिया था, इस पूरे कानून को हटा दिया कि नहीं ऐसा हम नहीं कर सकते। फिर आए, आप सभी को पता है बाइडन, उन्होंने दोबारा से जो है ये कानून ले आए और रिक्रूट करना जो है दोबारा से वहाँ पर transgenders का शुरू हो गया। अभी हाल ही में ये भी उनका बयान आया था, ट्रंप का बयान आया था कि अगर मैं दोबारा पावर में आया तो transgenders को मैं फिर से हटाऊंगा और फिर से ये जो रूल है, ये जो लॉ है, इसको चेंज करेंगे। खैर वो एक अलग बात है और वो उनके देश की बात है, क्या वो करते हैं, क्या उनकी सोच है, कैसी उनकी सोसाइटी है, वो एक अलग बात है। हमारे लिए जानना जो हमारे इंटरव्यू में पूछा जा सकता है वो एक ओवरऑल पर्सपेक्टिव कि कौन-कौन से ऐसे देश हैं जिसमें आप यूरोप के ये कुछ ऐसे कंट्रीज़ हैं जिनका नाम ज़रूर याद रखेंगे। अगर आपने नॉर्मली भी कोट कर दिया तो डेफिनेटली ये काफ़ी इंप्रेसिव होगा कि कौन-कौन से ऐसे देश हैं जहां पर ऑलरेडी ये transgenders को आर्मी में रिक्रूटमेंट का जो प्रोसेस है ये ऑलरेडी शुरू, मतलब ऑलरेडी जो है वहां पर रिक्रूटमेंट्स होते हैं। तो ये कुछ यूरोप के देश आप याद रखेंगे। यूएस की तो एक कहानी है, वो कभी करता रहता है कभी हटा देता है, इस तरीके से ऊपर नीचे चलता रहता है, बट डेफिनेटली यूएस ने भी किया है। हमारे इंडिया का स्टेटस मैं आपको बता चुकी हूँ। तो अगर स्पेसिफिकली transgenders का रिक्रूटमेंट आर्मी या आर्म्ड फोर्सेस में पूछा जाए तो आपको ये बताना है, बट ओवरऑल अगर एक सोशल क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि transgenders के किस तरीके से राइट्स हैं और हमारे कौन-कौन से स्टेट्स हैं जो वो राइट्स दे रहे हैं, उनको कहाँ-कहाँ जॉब दे रहे हैं, तो आप तमिलनाडु और छत्तीसगढ़ का एग्जाम्पल ज़रूर जो है इंटरव्यूअर को बताइएगा, मैंने जो अभी आपको बताया है। ये था हमारा आज का पूरा मुद्दा। I hope आपको इंटरेस्टिंग लगा होगा, समझ आया होगा। अब जो आपसे मुझे क्वेश्चन पूछना है वो है आपकी राय। यहाँ पर दो क्वेश्चन हैं आपके लिए। पहला सवाल ये है कि आपको क्या लगता है कि अगर हमने आर्म्ड फोर्सेस में transgenders को रिक्रूट करना शुरू किया तो क्या ये सही है और क्या ये गलत है? आपको मुझे बताना है विद your Y, ठीक है। अगर सही है तो क्यों है, अगर गलत है तो क्यों है। वाई जरूर पता होना चाहिए आपको, यानी अपना खुद का एक पर्सपेक्टिव आपको जरूर पता होना चाहिए। दूसरा क्वेश्चन है कि क्या हमारी सोसाइटी इसको एक्सेप्ट करेगी इजीली, ठीक है। सो ये दो क्वेश्चन है, मैं आप सभी से जरूर चाहूंगी, मैं पर्सनली आपके कमेंट के रिप्लाई करूंगी, आप मुझे जरूर बताइएगा। अब थोड़ी सी एक मिनट मुझे दीजिए, मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ आज भाई दूज है। सबसे पहले तो हैप्पी भाई दूज आप सभी को, और फेस्टिव सीजन का भी आज आखिरी दिन माना जाता है जो दिवाली से शुरू होता है और फिर भाई दूज तक जो है पूरा गोवर्धन भाई दूज खत्म हो जाता है। तो आज आखिरी दिन है। अगर आप किसी भी कोर्स में एनरोल करना चाहते हैं, किसी भी बैंकिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, this is the last day जब आपको डबल वैलिडिटी और मैक्सिमम डिस्काउंट मिल रहा है। इसके बाद जो है ये ऑफर खत्म हो जाएगा, फेस्टिव सीजन भी खत्म हो रहा है। तो चाहे आपको बैंक महापैक प्लस में एनरोल करना हो, रेगुलेटरी महापैक में, या फिर हमारा जो है RBI grade B four point O batch भी शुरू हो चुका है, हमारा पर्सनलाइज्ड मेंटोरशिप बैच भी है जिसमें आरबीआई 4.0 बैच भी आपको मिलेगा और पर्सनलाइज्ड गाइडेंस भी आपको मिलेगी, इसीलिए इसका नाम भी पर्सनलाइज्ड है। या फिर हमारा सेबी का बैच भी अभी जो है जल्द ही कुछ दिनों में, शायद ट्वेंटी से या ट्वेंटी से चार पाँच दिन बाद जो है बीस तारीख से हमारा सेबी का बैच भी शुरू होने वाला है। आपको किसी भी चीज़ में एनरोल करना हो, जब आप Adda247 के ऐप पर जाएंगे, बैच पर क्लिक करिएगा, वाई सिक्स सेवन फोर जो है कोड डालिएगा ताकि आपको डबल वैलिडिटी और मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। ऑल द बेस्ट, इस मौके को मत गवाइएगा क्योंकि आज आज का दिन है <clears throat> राइट। अगेन मैं आपको पर्सनली सजेस्ट करूंगी कि you should go with bank Mahapack plus, क्योंकि उसमें सारे बैंकिंग के एग्जाम्स, आपके टेस्ट, सारी चीज़ें आती हैं, ई बुक्स वगैरह, और आप सिर्फ और सिर्फ रेगुलेटरी एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, जैसे आपका आरबीआई है, नाबार्ड है, आईएफएससी है, सेबी है, तो ये भी एक बहुत अच्छा आपके पास अपॉर्चुनिटी है और अभी डबल वैलिडिटी दोनों पर ही अवेलेबल है, जो कल से नहीं होगी, ठीक है। सो आप इसमें एनरोल कर सकते हैं यूजिंग द सेम कोड। ये मेरा टेलीग्राम है, अगर आपको मुझसे कनेक्ट होना है या फिर मुझसे कुछ भी पूछना है। Pinky current affairs Adda247। This CA is not chartered accountant, this is current affairs, ठीक है। Thank you so much, I hope अच्छा लगा हो आपको सेशन। दो सवाल मैंने आपसे पूछा, इनफैक्ट तीन सवाल पूछे हैं, एक नीदरलैंड की कैपिटल और कॉन्टिनेंट भी पूछा था, तीनों के जवाब मुझे दीजिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much everyone, take care, bye bye.